Hello guys, welcome to all in next fame. Friends, आज हम पढ़ने वाले हैं जनरल स्टडीज का practice set नंबर 65। यहाँ प्रोवाइड होते हैं आपको 20 क्वेश्चन। एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ जिसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होता है। ये सभी क्वेश्चन आपके lt grade exam के लिए रेलेवेंट क्वेश्चन है। इन क्वेश्चनों के आप नोट्स बनाइए और साथ के साथ इनको याद भी कीजिए। और आप लोग हमारे Telegram channel next fame को जरूर ज्वाइन करें रेलेवेंट एंड वैल्यूएबल नोट्स के लिए, और हमारा Telegram Group फ्यूचर मेकर्स जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, इसको भी ज्वाइन कर लें। और 9:30 पर डेली बेसिस पर आपको क्विज कराए जाते हैं, तो आप सभी क्विज में पार्टिसिपेट भी जरूर कीजिए। स्टार्ट करते हैं गाइस आज की क्लास को। निम्नलिखित में से पाकिस्तान का सबसे व्यस्त समुद्री बंदरगाह कौन सा है? राइट आंसर कराची बंदरगाह पाकिस्तान का सबसे बिजी बंदरगाह है, इसको आपने याद रखना है। वहीं पाकिस्तान की कैपिटल क्या है? तो यह है इस्लामाबाद। और पाकिस्तान की करेंसी क्या है? पाकिस्तानी रुपी। पाकिस्तान कब आजाद हुआ था? तो पाकिस्तान की यदि हम बात करें तो पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को आजाद हुआ। वहीं भारत कब आजाद होता है? 15 अगस्त 1947 को। वहीं पाकिस्तान और भारत को कौन सी लाइन अलग करती है? तो रेड क्लिफ लाइन है भारत और पाकिस्तान के बीच, यह भी आप याद रखेंगे। और पाकिस्तान की लॉन्गेस्ट रिवर कौन सी है? तो वह है इंडस रिवर। इंडस रिवर आपने हिस्ट्री में पढ़ा होगा, इंडस वैली सिविलाइजेशन किस नदी के किनारे विकसित होती है? तो वह नदी होती है इंडस रिवर। मोहनजोदड़ो शहर भी दे पढ़ा होगा, और वह कहां पर पड़ता है? पाकिस्तान में। क्लियर है गाइस? नेक्स्ट क्वेश्चन है, जांकू जीवन के उत्सव के रूप में मनाई जाने वाली किस देश की एक अनूठी सांस्कृतिक प्रथा है? राइट आंसर नेपाल की यह प्रथा है जांकू। यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है और यह डायरेक्ट क्वेश्चन है। वहीं आपको नेपाल से याद रखना है कि नेपाल की कैपिटल क्या है? तो वह है काठमांडू। और नेपाल की करेंसी क्या है? नेपाली रुपीस नेपाल की करेंसी है। वहीं नेपाल एक ऐसा देश है जो आज तक किसी का गुलाम नहीं बना, और नेपाल में ही क्या है दुनिया की हाईएस्ट पीक माउंटेन की, वह है माउंट एवरेस्ट, और कितनी है? 8848 मीटर। यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यह क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि हिमालय पर्वत की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? तो 8848 मीटर। कई जगह आपको 8850 भी देखने को मिल सकता है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? राइट आंसर ऋषभ देव जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे। और तीर्थंकर का मतलब होता है गुरु, और जैन धर्म में कुल 24 गुरु होते हैं। यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, 24 तीर्थंकर होते हैं। पहले होते हैं ऋषभ देव, दूसरे अजीतनाथ, वहीं तेईसवें कौन हुए? पार्श्वनाथ, और चौबीसवें कौन होते हैं? महावीर। यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और महावीर जैन को जैन धर्म के रियल संस्थापक के रूप में जाना जाता है। महावीर जैन को 12 साल तपस्या के बाद इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी ऋजुपालिका नदी के किनारे साल वृक्ष के नीचे। यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और इनकी मृत्यु कहाँ होती है? पावापुरी में इनकी मृत्यु हो जाती है महावीर जैन की। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे लंबी नस कौन सी है? राइट आंसर सेफेनोस नस सबसे लंबी नस है मानव शरीर की। यह पैर और जांघ के बीच में पाई जाती है। यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और सबसे लंबी हड्डी कौन सी होती है? फीमर, जो कि जांघ में पाई जाती है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा पौराणिक महाकाव्य गुरु गोविंद सिंह द्वारा दोबारा लिखा गया था? राइट आंसर रामायण को गुरु गोविंद सिंह ने लिखा था। यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। वहीं आप लोगों को रामायण से याद रखना है कि रामायण किसने लिखी है, तो महर्षि वाल्मीकि ने लिखी रामायण। और रामचरितमानस किसने लिखी है? गोस्वामी तुलसीदास ने। वहीं महाभारत की यदि हम बात करें तो महाभारत भारत का सबसे बड़ा महाकाव्य है, या यूं कहूं पूरे विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है, तो वह है महाभारत। महाभारत को जय संहिता के नाम से भी जाना जाता है, यह आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। और महाभारत को किसने लिखा है? महर्षि वेद व्यास ने महाभारत लिखा। वहीं गुरु गोविंद सिंह की बात करें तो गुरु गोविंद सिंह का जन्म कब हुआ था? 22 दिसंबर 1666 को गुरु गोविंद सिंह का जन्म पटना साहिब में हुआ था। इनके पिता का नाम क्या था? गुरु तेग बहादुर, और माता का नाम गुजरी था। यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। वहीं आपको याद रखना है गुरु गोविंद सिंह से कि इन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की थी और कब की? 1699 में खालसा पंथ की स्थापना की थी। और गुरु गोविंद सिंह सिख धर्म के 10वें गुरु बने और इन्होंने गुरु की पदवी खत्म कर दी थी और इन्होंने कहा गुरु ग्रंथ साहिब ही अब आपके अगले गुरु हैं, या आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस कीट का वैज्ञानिक नाम ब्लेटेरिया है? राइट आंसर कॉकरोच का नाम है ब्लेटेरिया। और कॉकरोच का जो ब्लड सर्कुलेशन होता है वह ओपन ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊंचा रोड पास जहां पर मोटर वाहनों द्वारा पहुंचा जा सकता है। वह कौन सा है? सेमोला रोड पास। यह कहां पर है? तिब्बत में। इसकी ऊंचाई कितनी है? 5565 मीटर इसकी ऊंचाई है, यह भी आप याद रखेंगे। और तिब्बत में ही क्या है? मानसरोवर झील, जहां से ब्रह्मपुत्र नदी निकलती है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के महायोग महाभियोग के लिए प्रक्रिया को शामिल किया गया है? राइट आंसर अनुच्छेद 61 के तहत राष्ट्रपति पर महाअभियोग चलाया जा सकता है और महाअभियोग के द्वारा राष्ट्रपति को अपने शासन का जो उनका टाइम पीरियड होता है, उनके पद का टाइम पीरियड है 5 साल का, उससे पहले भी उनको हटाया जा सकता है। इसके लिए क्या करना होता है? 14 दिन पहले राष्ट्रपति को सूचित करना होता है और उस सूचना प्रस्ताव पर 1/4 सदस्यों की हस्ताक्षर भी होने चाहिए, लोकसभा या राज्यसभा, वहां से 1/4 हस्ताक्षर होने चाहिए। साथ ही अगर 2/3 बहुमत से पास कर लिया जाता है लोकसभा में और राज्यसभा में भी, तो यह होगा कि राष्ट्रपति को अपना पद छोड़ना पड़ेगा। या आप याद रखेंगे और समझना है इस पॉइंट को। साथ ही गाइस यह भी आप याद रखेंगे कि राष्ट्रपति पर महाअभियोग लगाने की जो प्रक्रिया है वह लोकसभा में भी लाई जा सकती है और राज्यसभा में भी लाई जा सकती है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश की संसद में अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी होती है? राइट आंसर क्या है? 350। 350 प्रत्यक्ष चुनाव है और वहीं 50 मेंबर्स जो हैं वह महिलाओं के लिए आरक्षित सीटों में आते हैं। तो 50 मेंबर्स कौन से होंगी? महिलाएं जो कि आरक्षित सीटें हैं। वहीं बांग्लादेश की संसद का नाम क्या है? जातीय संसद। यह क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। वहीं फर्स्ट पीएम कौन बने थे बांग्लादेश के? तो वह बने तजुद्दीन अहमद। यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और कब बनते हैं? 17 अप्रैल 1971 को। अब 17 अप्रैल 1971 को क्यों बने यह भी आप समझिए, क्योंकि बांग्लादेश आजाद कब होता है? 26 मार्च 1971 को बांग्लादेश आजाद होता है पाकिस्तान से। पहले इसे पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था और जो प्रेजेंट टाइम पर पाकिस्तान है उसे पश्चिमी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। बट 26 मार्च 1971 को बांग्लादेश आजाद हो जाता है पाकिस्तान से। क्लियर है। उसके बाद बनते हैं ये पीएम, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और प्रेजेंट टाइम पर पीएम कौन है बांग्लादेश की? शेख हसीना। और यह किस पार्टी से है? तो यह अवामी लीग पार्टी से है शेख हसीना। वहीं बांग्लादेश का नेशनल गेम कौन सा है? कबड्डी, जिसे हा do do के नाम से भी जाना जाता है। और बांग्लादेश का राष्ट्रगान किसने लिखा है? रविंद्रनाथ टैगोर ने। कौन सा है वो राष्ट्रगान? आमार सोनार बांग्ला। यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेपाल देश को कितने प्रांतों में बांटा गया है? राइट आंसर सेवन प्रोविंस में बांटा गया है नेपाल को। और कितनी डिस्ट्रिक्ट है? तो 77 डिस्ट्रिक्ट है, यह भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राजा को नेपाल देश का संस्थापक माना जाता है? राइट आंसर पृथ्वी नारायण शाह को नेपाल देश का संस्थापक माना जाता है। नेपाल एक ऐसा देश जो आज तक किसी का गुलाम नहीं बना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुट शब्द का उपयोग किस खेल में किया जाता है? राइट आंसर गोल्फ शब्द है यह पुट, यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। वहीं एक क्वेश्चन याद रखना है आपको कि टाइगर वुड्स के नाम से किसे जाना जाता है? तो एल्ड्रिक टोंट को टाइगर वुड्स के नाम से जाना जाता है। और यह किस खेल से संबंधित थे? तो यह गोल्फ से संबंधित थे। यह किस देश के थे? तो यह अमेरिका के, यह भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पौधा मांसाहारी है? यानी कि कार्निवोरस प्लांट कौन सा है इनमें से? Right answer Venus fly trap carnivorous plant है। आप लोगों को पता है हर्बीवोरस, कार्निवोरस और ओमनीवोरस। हर्बीवोरस क्या होते हैं? जो साग सब्जियां खाते हैं। वहीं कार्निवोरस जो मांस खाते हैं, और ओमनीवोरस क्या होते हैं? जो साग और मांस दोनों खाते हैं, जैसे ह्यूमन बींग्स, वो सब्जियां भी खाता है और मांस भी खाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाकिस्तान की कौन सी जनजाति बजीरी नृत्य नामक पारंपरिक नृत्य करती है? तो राइट आंसर क्या है इसका? पश्तून, यह आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाजर का रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? राइट आंसर कैरोटीन के कारण गाजर का रंग लाल होता है। और गाजर में कौन सा विटामिन पाया जाता है? विटामिन ए गाजर में पाया जाता है। विटामिन ए का साइंटिफिक नेम क्या है? रेटिनॉल। और विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो वह हो जाता है रतौंधी। यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। साथ ही आंखों से जुड़ी हुई दो बीमारियां आप और याद रखेंगे। पहला नियर साइटनेस, जिसे निकट दृष्टि दोष के नाम से जाना जाता है, मायोपिया भी कहते हैं। यहां पर क्या होता है कि आपको दूर की वस्तुएं नहीं दिखती, पास की दिखाई देती हैं। तो इसे किस लेंस से ठीक किया जाता है? तो राइट आंसर क्या होगा? कॉन्केव लेंस से ठीक किया जाता है। वहीं दूसरी डिजीज कौन सी है? फार साइटनेस, यानी कि हाइपर मायोपिया, जिसे कहा जाता है दीर्घ दृष्टि दोष। यहां पर दूर का दिखाई देगा पर पास का नहीं दिखता। इसको किस लेंस से ठीक करते हैं? तो कॉन्वेक्स लेंस से इसको ठीक किया जाता है। यह भी आप याद रखेंगे, स्टूडेंट जनरली यहां पर कंफ्यूज हो जाते हैं। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य बैटरी में कौन सा रसायन होता है? राइट आंसर सल्फ्यूरिक एसिड पाया जाता है सामान्य बैटरी में, और सल्फ्यूरिक एसिड को किंग ऑफ एसिड के नाम से भी जाना जाता है। इसका फॉर्मूला H two S O four होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिभाषा सूत्र की सिफारिश किस समिति की थी? राइट आंसर कोठारी समिति ने त्रिभाषा सूत्र दिया था, यानी कि थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला। यह आप याद रखेंगे। और यह कब दिया गया? उन्नीस सौ अड़सठ में। यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें कौन कौन सी लैंग्वेज थी? Hindi, English and modern language. Clear है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिशनरीज ऑफ चैरिटी की संस्थापक मदर टेरेसा का जन्म कब हुआ था? राइट आंसर 26 अगस्त 1910 को मदर टेरेसा का जन्म हुआ था। और मदर टेरेसा एक अल्बेनियाई भारतीय रोमन कैथोलिक नन थी, यह भी आप याद रखेंगे। वहीं इनकी मृत्यु कब होती है? 5 सितंबर उन्नीस सौ संतानवे को मृत्यु हो जाती है, सत्तासी साल की उम्र में। यह पॉइंट भी इंपॉर्टेंट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कितने वर्ष की आयु तक पदधारी रहते हैं? राइट आंसर पैंसठ साल तक, इसको याद रखना है, यह डायरेक्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल गैस यानी कि वाटर गैस किसका संयोजन है? राइट आंसर क्या है? आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। सीओ और H two C O two और एच टू सी ओ और H two O C O two और सी ओ, क्या है राइट आंसर? आप कमेंट करके जरूर बताएं। नेक्स्ट क्लास में मैं इसका आंसर आपको बता दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जिसे मैंने आपसे लास्ट क्लास में पूछा था, जनगणना 2011 के अनुसार भारत का तीसरा सबसे बड़ी आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो पहले मैं आपको चार राज्य जरूर बता देता हूं। पहला राज्य है आपका उत्तर प्रदेश, जहां पर सबसे ज्यादा जनसंख्या पाई जाती है। उसके बाद आता है महाराष्ट्र, फिर है बिहार, उसके बाद आता है राज्य आपका पश्चिम बंगाल। तो यहां पर तीसरा राज्य कह रहा है, तो कौन सा होगा वो? बिहार राज्य तीसरा भारत का सबसे बड़ा जनसंख्या वाला राज्य है, सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला राज्य है। वहीं यदि हम बात करें जनगणना की, तो जनगणना पहली बार कब की जाती है? अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के टाइम में। वहीं अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन के समय में जनगणना की गई। उसके बाद प्रत्येक दस वर्ष के बाद जनगणना की जाने लगी। यह भी आप पॉइंट याद रखेंगे। एक क्वेश्चन और यहां से पूछा जाता है कि स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना कब हुई थी? तो राइट आंसर क्या होगा? उन्नीस सौ इक्यावन में स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना हुई थी। सो गाइज ये थे आपके जनरल स्टडीज 65 के very important question. Hope so friends ये क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। आप लोग इनके नोट्स बनाइए और साथ के साथ इनको याद जरूर कीजिए। Best of luck guys, share and subscribe next fame. Thank you very much.